समस्कार दोस्तों मेरा नाम है गगन नौर आज की इस वीडियो में हमारे पास एक हतियार दरसल यह नौर्मल से चीज है आप जब भी फ्यूल स्टेशन पर जाते हो तो आप देखते हो कि ऐसा नौजल होता है वो पेट्रोल हो चाहे डीजल हो डिप किया अंदर लगाया है इसको खीचा उपर की तरफ और जो है फ्यूल आना शुरू हो गया आपके गारी में अभी जब भी आप टंकी फुल करवाते हो तो आपने एक चीज नोटिस की होगी कि यह बंद नहीं करना पड़ता है जैसे फ्यूल पूरा भढ़ जाता है चाहे डीजल हो चाहे पेट्रोल वो अपने आप बंद हो जाता है अभी नॉमली हमें यह लगता है जो चीज अपने इस दला मैं चोटी सी चीज आपको बढ़ा दू एक एफेक्ट होता है, वेंचरी इफेक्ट जिसे कहते है हूँ, वो कैसे काम करता है हो अब बढ़ा दू, देखो एक पाइप है, प्लास्टिक का पाइप या रबबड का पाइप जो होता है घर पर जिससे पानी आपर इस प्रेशर जो है वो हो जाएगा कम लेकिन उसकी वेलोसिटी स्पीड बढ़ जाएगी आगे की तरफ ठीक है क्योंकि पानी जो है पीछे के प्रेशर के कारण आगे स्पीड तेज होगी उसकी यह जो इफेक्ट है इसको वेंचुरी एफेक्ट कहते हैं एकदम सिंपल टाम से सम अब जब भी आप इसे करते हैं इंसर्ट ठीक है उस वक्त क्या होता है कि आपके टैंक है फ्यूल टैंक उसमें खाली जगह में हवा बरी हुई है अब जब आप इसमें से पेट्रोल अंदर जा रहा है या डीजल अंदर जा रहा है उस वक्त जो एर बार आ रही है वो एर इ फ्यूल जो होता है, थोड़ा सा भारी होता है, अहर से, तो जब यहां पर air आते-आते, अहँआज यहां, फ्यूल टच हो जाएगा, तो फ्यूल को खीचने में थोड़ी प्रॉबलम होगी उस diaphragm को, खीचने में प्रॉबलम की किए और किया होगा, और फ्यूल का प्रोसेस बंद हो जाता है इतना सा प्रोसेस है फ्यूल आ रहा है, एर अंदर जा रही है जब यहाँ पे फ्यूल टच हो गया आपका यानि कि टंकी फुल हो गई तो उसको खीचने में दिक्कत हुई डाय फाम जो है वो छोटा हो गया और यह जो पुल्ख की वो यह नॉजल है यह नीचे आ जाती है वापस इतना सा प्रोसेस है जो आप यहाँ पे लिवर देख रहे है सारा काम इससे लिंक्ड होता है और बहुत ही एक स्वीट सा छोटी सी चीज रैंचुरी इफेक्ट जो है उसको लिंक कर दिया गया इतने जबरदस प्रोसेस से कोई एलेक्ट्रिकल प्रोसेस कुछ नहीं आपको सिम्पल मेकेनिकल प्रोसेस है कोई खत्रा नहीं है फ्यूल जो है उसकी एक बूंद भी गिर जा है तो आजकल तो दुक होता है देर देरे महेंगा जिससाब से होता जा रहा है तो ये वो fuel को गिड़ने नहीं देता है अच्छे से उसे maintain करके रखता है नहीं आपको बार-बार ध्यान देना पड़ता है कि fuel बारा है या नहीं बारा बारा है या नहीं बारा automatically बंद हो जाता है बस इतना सा प्रोसेस है engineering कमाल की है पढ़ो तो नहीं पढ़ो तो कोई गाम की भी नहीं है और आज की वीडियो कैसी है वो आप लाइक करके मुझे बता दें अगर पसंदा आए तो लाइक कर दीजिए सब्स्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को मैं आपके लिए